जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. America और भारत के बीच में बेसिकली एक टैंगो करे तरह का डांस चले जा रहा है और पिछले 2-3 दिनों से आपको जैसे दे, आपने देखा ही होगा, मैं बार-बार बार-बार अमेरिका और भारत के रिलेशंस के ऊपर थोड़ा फोकस मेरा लगा हुआ है। ये इसलिए लगा हुआ है क्योंकि अमेरिका की पॉलिटिक्स अभी काफ़ी काफ़ी हद तक चेंज होगी और जिस तरह से ये पॉलिटिक्स चेंज होगी और उस तरह से भारत का रिएक्शन और भारत का किस तरह से नज़रिया है, उसको देखना हमारे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि जिस जैसे जैसे अमेरिका की पॉलिटिक्स चेंज होगी, जैसे जैसे उसका नज़रिया चेंज होगा, उसके स्टेटमेंट्स चेंज होंगे और कहीं ना कहीं वो पकड़ा जाएगा अपने ही झूठ में। ऐसे ही कुछ हुआ कि अमेरिका अब फंस गया है अपने ही जाल के अंदर, क्योंकि कल व्हाइट हाउस के जो स्पोक्स पर्सन है एडमिरल जॉन किर्बी, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि साहब मोदी साहब और प्रेसिडेंट बाइडेन की जब बातें हुई थी पिछले हफ्ते में, उसके अंदर बांग्लादेश के, के बारे में बात हुई और कंसर्न्स जो जिस तरह से मोदी साहब ने रखे थे वो उन्होंने कंफर्म करे। भारत में बहुत सारे थिंक टैंक ये हैं जो लोग इस बात को मानने को तैयार नहीं थे कि there was a difference between the joint statements of America and India, जहां पर भारत ने बड़ा क्लियरली लिखा था कि साहब बांग्लादेश के हिंदुओं के बारे में हमने बड़ा क्लियरली प्रेसिडेंट बाइडेन से बात करी है, मोदी साहब ने बड़ा क्लियरली प्रेसिडेंट बाइडेन से बात करी है। Now this was, इसके बारे में थोड़ी एक्नॉलेजमेंट नहीं आ रही थी क्योंकि उनके आ, उनके भी प्रेस स्टेटमेंट के अंदर इसका इसका कोई मेंशन नहीं था। यहाँ पर काफी सारे थिंक टैंक ये जो हैं, जो you know western funded लोग हैं, वो लोग आके बोलते नहीं नहीं इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसका तो कोई ऐसा नहीं है और पता नहीं मोदी साहब ने अपनी तरफ से तो नहीं डाल दिया, इतना तक बोलने की कोशिश की गई। अब पता चला कि एक्चुअली में मोदी साहब ने जो बोला था और मोदी साहब के स्टेटमेंट के अंदर जो चीज थी वो एब्सोल्युटली करेक्ट है, क्योंकि मोदी साहब ने लिखा था कि हमारी तरफ से डिस्कशन हुई on the plight of Bangladeshi Hindus, जो बांग्लादेशी हिंदुओं की वहां पर हालात है, और दूसरी तरफ से बा-, बांग्लादेश की जो एक क्राइसिस है उसके ऊपर बाइडेन से पूरी तरह से बात हुई है। तो ये चीज अभी व्हाइट हाउस के प्रेस स्टेट, प्रेस सेक्रेटरी ने, जो उनके प्रेस स्पोक्स पर्सन है एडमिरल जॉन किर्बी, उन्होंने कल कंफर्म किया। तो यहां पर अमेरिका अब फंस गया है अपने ही जाल के अंदर। देखिए एक सिग्निफिकेंट क्लैरिफिकेशन है ये, बट कहीं ना कहीं इस क्लैरिफिकेशन के अंदर भी ये लोग हिंदू नहीं बोल पाए, ये लोग हिंदू इस बारी भी नहीं बोल पाए, क्योंकि देखिए इनको पता है वहां पर क्या हो रहा है, लेकिन किस तरह बोलें, किस मुंह से आके बोलेंगे। जिस बंदे को इन्होंने बिठाया है वहां पर उसके नजर के अंदर ये चीज हो रही है। और कल यूनुस खुद बोलता है कि साहब ये हिंदू के बारे में जो भारत इतना आवाज उठा रहा है ये तो पूरा नैरेटिव ही है। उसने तो यहां तक बोल दिया कि साहब यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, भारत एकदम झूठ बोल रहा है और एक गंदा नैरेटिव बांग्लादेश के अगेंस्ट में चलाने की कोशिश कर रहा है। उसने आगे ये तक बोल दिया कि जब बा-, बांग-, जब तक बांग्लादेश की में की जो former prime minister Sheikh Hasina है, वो जब तक भारत, भारत में है उनको जरा चुप रहना चाहिए, ज्यादा बांग्लादेश के बारे में बोलना नहीं चाहिए।
ये आपको दिखाता है कि जो इनका एक नैरेटिव है, और मैं काफी टाइम से बोल रहा हूँ कि साहब ये जो भारतीयों ने इस बारी, स्पेशली सनातनियों ने, हिंदुओं ने इस बारी जो आवाज उठाई है हिंदुओं के बारे में बांग्लादेश में, इसकी इन हमारी आवाज को ये लोग बिठा नहीं पा रहे हैं। ये चीज हमको बड़ा क्लियरली समझनी चाहिए, क्योंकि ये ये लोग पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से ये जो आवाज है हमारी उसको राइट विंग, फैशिस्ट, पता नहीं क्या-क्या नाम दे के उसको जरा बरी किया जाए। पूरी वेस्टर्न मीडिया में आप जाके देख लीजिए, आर्टिकल्स पे आर्टिकल्स आ, आ, आ चुके हैं, लेकिन ये हमारी आवाज नहीं दबा पा रहे हैं। यहाँ तक कि अभी इनको व्हाइट हाउस में भी कंफर्म करना पड़ा है कि हाँ जी, बांग-, बांग्लादेश के कंसर्न शेयर हुए थे और बांग्लादेश के बारे में बात हुई थी, जिसके बारे में पहले तो कोई कंफर्म करने को राजी नहीं था। ठीक है, अब देखिए भारतीय जो आवाजें हैं वो तो जोर-जोर से उठेंगी और उठती रहेंगी। ये तो मैं मैं लिटरली बांग्लादेश को छोड़ने को राजी नहीं हूँ, क्योंकि देखिए मैंने तो बोला है आपको मैं बांग्लादेश को नहीं छोड़ूँगा, बिकॉज ये एक चीज है जिससे आप इनको सही रास्ते में ला सकते हो, ये इनको एक, एक, एक तरह का झटका दे सकते हो। ठीक है, तो हमको बांग्लादेश का जो एक, एक जो चीज वहाँ पर हो रही है, यार रियलिटी है यार, जो भी हमारे है, हमारे सामने है, हिंदुओं के साथ जो हो रहा है वहाँ पर, एक 15 साल के बच्चे को मार दिया पुलिस की कस्टडी में से लेके, ये तो रियलिटी है, this is what is happening there. तो हम लोग तो जो बोल रहे हैं वो सच है। अब सच के पीछे आप जितना भी फे-, फेक नैरेटिव चला लो वो चलता नहीं है, and this is something which is coming out very clearly. देखिए दूसरा क्या है, अभी जा रहे हैं कि साहब, अ, बांग्लादेश जा रहे हैं डोनाल्ड लू साहब, हमने, मैंने आपको एक दो दिन पहले बताया था। ये क्यों जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर अपडेट होगा, यार ये करके क्या बैठे हो भाई तुम लोग, ये मत करो वो मत करो, ये ऐसे करो वो वैसे करो, वो सब चीजें सॉफ्टवेयर अपडेट जो यूनुस का करना है वो भी जाएंगे, वो भी होगा। उसके बाद यूनुस खुद जा रहे हैं भैया, अ, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में बात करने के लिए, तो वहां पर बड़ी-बड़ी बातें की जाएंगी कि बांग्लादेश हैज बिकम फ्री, ये वो। तो ये पूरा एक काउंटर नैरेटिव का एक, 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 एक कोशिश है अमेरिका की तरफ से, but I don't think it will fall very very straight in any place. यहाँ पर देखिए मणिपुर के बारे में रामी जी ने भी उस दिन हमने बात करी थी रामी जी के साथ, उनके साथ भी थोड़ा सा आई थिंक एक अग्रीमेंट था जहां पर we both agree to the factor कि ये जो मणिपुर में भी हो रहा है it is just to also divert attention, क्योंकि इस अब देखिए मणिपुर में भी, Manipur is a geopolitical issue. Manipur एक कोई रीजनल कॉन्फ्लिक्ट या रीजनल एक, एक इंटरनल कोई you know society by society conflict नहीं है, this is a geopolitical issue. यहाँ पर अभी ड्रोन्स आ रहे हैं तो ड्रोन्स ऑब्वियसली भारत के तो ड्रोन्स है नहीं, वो obviously some other foreign power is giving it to them, so एक जियोपॉलिटिकल इशू है। तो अगर बात को, बात का सब्जेक्ट चेंज करना है आपको, तो आप किस तरह करोगे, कहीं और पे आप आग लगाने की कोशिश करोगे। सर मैं तो ये बोलने की बड़ा क्लियरली बोल रहा हूँ, गहरे राज्य को एक बड़ा क्लियर मैसेज है, आप जितनी मर्जी जहां मर्जी आग लगा लो, जो चीज हिंदुओं के साथ हो रही है, we guys are very well capable of compartmentalization. हम लोग एक तरफ ये भी देख सकते हैं, एक तरफ मणिपुर भी देख सकते हैं, एक तरफ बांग्लादेश भी देख सकते हैं, एक तरफ अंदर का भी देख सकते हैं और एक तरफ पाकिस्तान को भी ठोक सकते हैं, और दूसरी तरफ हमारे पास ये भी कैपेबिलिटी है, आज गहरे राज्यों को आंखों में आंखें डाल के हम बात भी कर सकते हैं, because this is something now we need to do going forward. Otherwise देखिए साहब ये आपको निकल जाएंगे।
ठीक है, this is something which is coming out very very clearly. देखिए उसके बाद प्रेसिडेंट पुतिन के स्टेटमेंट्स आते हैं। आप देखिए ये भी पता चल रहा होगा अमेरिका को कि यार ये तो पुतिन साहब के स्टेटमेंट पे स्टेटमेंट आ रहे हैं भारत के लिए। अब एक स्टेटमेंट आया कि भाई कोई you know कि साहब पुतिन साहब will appreciate Bharat help. उन्होंने बोला भारत, चाइना और ब्राजील जैसे कंट्रीज हैं वो कहीं ना कहीं who can help us actually you know mediate this particular conflict. तो इसके बारे में ये प्रेस सेक्रेटरी को, ये जो इनके व्हाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन है, इनको भी सवाल पूछा गया। उसका कहते हैं, उसका जवाब में कहते हैं भाई any nation that is willing to end this war, but हमको हमारा एक ही डिमांड है कि जो ज़ेलेंस्की है, ज़ेलेंस्की को एक का जो एक नजरिया है उसको जरा साथ में रखना है, हम लोग वेलकम करेंगे उस चीज को। ठीक है, अब यहाँ पर एक हमारे भारत के एक भारतीय एक जर्नलिस्ट हैं जो वहां बैठे हैं, अभी तक उनका नाम मेरे को पता नहीं है, उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल पूछा। उन्होंने डायरेक्टली सवाल नहीं पूछा, थोड़ा इनडायरेक्टली सवाल पूछा। रशियन मीडिया की तरफ से चीजें आ रही हैं कि साहब यूएस ने तो भारत के इलेक्शन में इंटरफेरेंस करी है, ये सब तो भैया ओपन ही है। और भारत के एमईए ने भी दो तीन बारी बोला हुआ है, यहाँ पर यूएससीआरएफ के बारे में हमने स्टेटमेंट दिया है, जयशंकर जी ने दो तीन बारी स्टेटमेंट दिया है, मोदी साहब ने भी स्टेटमेंट दिया है कि भैया ये हम देख रहे हैं, this is what is happening and we have criticised this thing. ये जब सवाल पूछा गया तो वहां से जवाब आया रिडिकुलस, ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग कभी ऐसा कुछ नहीं करते, ये एकदम अलग है, ये ये बकवास है और ये ये है। तो कहीं ना कहीं एक बैकफुट में डालने की कोशिश की गई। वहां से Russians back to back firing कर रहे हैं इनके ऊपर कि साहब देखो आप आ, इंडिया के अंदर इंटरफेयर कर रहे हो, वहां पर मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करते हो, इंडिया को डिसरिस्पेक्ट करते हो। तो वहां से सैल्वोज चल रहे हैं, यहाँ पर हम उस सैल्वो को यूज करके और प्रेशर डाल रहे हैं अमेरिका के ऊपर, and this is something which is very interesting going forward. Bharat ने काफी बारी, जैसे मैंने आपको बताया, ऑफिशियली बोला है यूएससीआईआरएफ, ये हिंडनबर्ग, ये सब चीजें के बारे में हमने बड़ा क्लियरली बोला हुआ है कि साहब ये इंटरफेरेंस की बात है एंड ये एक्सेप्टेबल नहीं है। यहां पर हमने ये भी देखा गार्लिक चटनी साहब ऑपोजिशन से मिलते हैं और जैसे ही ऑपोजिशन से मिलते हैं उनके बारे में एक बड़ा जबरदस्त मीटू स्कैंडल आ जाता है, जहां पर एक लेडी है जिनका नाम है सूजी एमरलिंग, जो गारसेटी की कम्युनिकेशन डायरेक्टर थी, इनके बारे में इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि गारसेटी साहब ने lied, he lied under oath, मतलब एक शपथ खाने के बाद भी उन्होंने झूठ बोला। तो धीरे धीरे करके ये जो चीजें निकल रही हैं, मैं बोल रहा हूँ गार्लिक चटनी साहब की चटनी बन चुकी है, अभी इनको जरा बस वापस जाने की देरी है और वो भी ज्यादा टाइम आगे नहीं है। तो कहीं ना कहीं you can see that you know जो दो दो हिस्से हैं डीप स्टेट के, वो एक दूसरे की तरफ क्लैश कर रहे हैं। And when I am just talking about the नजरिया ऑफ भारत, वहां पर कहीं ना we are able to actually clearly see some sort of clashes coming out. अब देखिए पुतिन साहब भी बड़े जबरदस्त हैं, कल उन्होंने एक और स्टेटमेंट दे दिया, कहते हैं कि साहब कमला हैरिस को प्रेसिडेंट बनना चाहिए।
पुतिन भी जबरदस्त है, उसको पता है अगर मैं ट्रंप को बोलूँगा तो उसके ट्रंप को इलेक्शन इंटरफेरेंस ये वो 25 करोड़ चीजें बोलेंगे। उसने जाके बोला भैया कमला हैरिस। ये गेम हमको थोड़ी अभी रशिया से सीखनी पड़ेगी कि इस इस तरह के टेढ़े मेढ़े स्टेटमेंट्स किस तरह से दिए जाएँ ताकि वहाँ पर थोड़ी सी आग हम भी लगा सकें। अब तो देखो ऐसा है, मैं मैं आपको बताया है, देखिए वो जितनी मर्जी इंटरफेरेंस कर रहे हैं, जा तो मोदी साहब भी रहे हैं, मिलेंगे तो सबसे वो भी, ठीक है, डेमोक्रेट से भी मिलेंगे, रिपब्लिकन से भी मिलेंगे, गवर्नर ऑफ टेक्सास से भी मिलेंगे। वहाँ पर एक बड़ा शो भी हो रहा है, तो आप इसको भी इलेक्शन इंटरफेरेंस की तरफ से बोल सकते हो, ठीक है। तो ये गेम अभी जारी है, लेकिन एक जो सबसे बड़ा बॉटम लाइन है कि भाई यूएसए की तरफ से यू टर्न्स निकले हैं। ये दलीप सिंह जो आज यहाँ पर बड़े गुण गा रहे हैं भारत के, एक टाइम पे हमको धमकी देने के लिए आए थे, ये क्या हो गया है कि सडनली इतने भारी यू टर्न लिए जा रहे हैं। ये धीरे धीरे करके जैसे स्टोरी निकलेगी हमको पता चलेगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक जरूर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families, and of course मेरी तरफ से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal जो लिंक में है, या फिर सुपर स्टिकर सुपर चार्ज देखिए, I will be very grateful. Also guys, WhatsApp channel जो नीचे है जिसको नोटिफिकेशन नहीं आते हैं, INSTAGRAM, FACEBOOK, इनको जरूर फॉलो करिएगा। आज दोपहर में हम बात करेंगे अभिषेक तिवारी जी से, जहाँ पर हम बात करेंगे थोड़ा सा ये कास्ट का नैरेटिव जो बढ़ रहा है, ये कास्ट सेंसस होना चाहिए कि नहीं, इसके ऊपर एक ऑब्जेक्टिव डिस्कशन करने की आज कोशिश करेंगे। और रात को होगा हमारा Friday night special crackdown episode. जय हिंद, जय भारत।